हेलो दोस्तों, आपने बहुत ही शानदार वीडियो पे क्लिक कर दिया है। दोस्तों आप लोगों के लिए बहुत अच्छी खबर लेकर आया हूँ, जो अभी अभी आपका airport authority of India ATC का पेपर हुआ है। दूसरी शिफ्ट का जो पेपर हुआ है दोस्तों, काफ़ी आसान ये पेपर आ गया है। जैसा हमने उम्मीद किया था उससे भी ज़्यादा आसान पेपर आ गया है। अगर आपने यह वीडियो पूरा देख लिया, हंड्रेड परसेंट आप लोग सिलेक्शन के करीब पहुंच जाओगे, क्योंकि जो भी सवाल मैं लेकर आया हूँ हंड्रेड परसेंट रियल सवाल है। तो गाइज सभी सवालों को यहाँ पर जल्दी से ट्रिक से कर लेते हैं, फटाफट एक एक सवालों को देख लेते हैं जल्दी से। पहला सवाल आपके सामने है। तो दोस्तों अगर आप 2021 में अपने मम्मी पापा का सपना पूरा करना चाहते हो, एक सरकारी नौकरी लेना चाहते हो, सभी सब्जेक्ट को ट्रिक से पढ़ना चाहते हो, तो दोस्तों ये प्लेटफॉर्म आपके लिए बेस्ट रहेगा, examatic study. यहाँ पर आपको सारी गवर्नमेंट एग्जाम की ट्रिक मिल जाया करेगी। आपको करना क्या है, नीचे लाल कलर का बटन दबाकर आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को ऑन करना है, ताकि सभी ट्रिक वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको हमारे चैनल examatic study पर आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे। तो गाइस देख लेते हैं क्या क्या सवाल पूछे गए। पहला सवाल आपके सामने है, अमजद अली खां का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? तो गाइस इनका संबंध है सरोद वादक से। सरोद वादक इस सवाल का करेक्ट आंसर चला जाएगा। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल आपका ये भी पूछा गया, भारत में सबसे बड़ी सिंचाई नहर को क्या कहा जाता है? तो गाइज इसको कहा जाता है इंदिरा गांधी नहर। इंपॉर्टेंट सवाल था गाइज, करके जरूर जाएंगे। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल गाइज आपका ये भी पूछा गया, भारत और किस देश के बीच इंद्र युद्ध अभ्यास का आयोजन किया जा रहा है? तो गाइज ये किया जा रहा है रूस के बीच में, यानी रसिया। रसिया इस सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल आपका ये भी पूछा गया, Bharat world press freedom index 2020 में कितने स्थान पर है? तो गाइज ये आपका है 142वें स्थान पर, 142 इस सवाल का करेक्ट आंसर चला जाएगा। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल आपका ये भी पूछा गया, भारत में चरमपंथी आंदोलन के जनक कौन थे? तो, तो गाइज इनका नाम था बाल गंगाधर तिलक। ठीक है गाइज, इंपॉर्टेंट सवाल था। मैं उम्मीद करता हूँ सभी प्यारे बच्चों ने वीडियो को लाइक कर दिया होगा। मम्मी पापा का सपना पूरा करने के लिए नीचे लाल कलर का बटन दबाकर आपने चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिया होगा। देख लेते हैं अगला सवाल। दोस्तों थोड़ा धैर्य बनाकर वीडियो को देखेंगे, एक एक सवाल मैं आपको कराऊंगा। ऑप्टिकल फाइबर का आविष्कार किसने किया था? तो गाइज ये किया था नरिंदर कंपनी ने। नरिंदर कंपनी सवाल का करेक्ट आंसर चला जाएगा। देख लेते हैं अगला सवाल।
एक सवाल गाइस ये भी पूछा गया, बाण भट्ट किस किस सम्राट के दरबारी कवि थे? तो गाइस ये किस दरबार के, किस सम्राट के दरबारी कवि थे? ये थे हर्षवर्धन की। हर्षवर्धन इस सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल गाइस आपका ये भी पूछा गया, वायु का वेग किसके द्वारा नापा जाता है? तो गाइस ये नापा जाता है एनीमोमीटर के द्वारा। एनीमोमीटर इस सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल आपका ये भी पूछा गया, अहमदाबाद स्थित अभय घाट किसका समाधि स्थल है? तो गाइस ये आपका मोरारजी देसाई का एक समाधि स्थल है। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल आपका ये भी पूछा गया, जो आपकी एक्सरे किरणें होती हैं, एक्सरे किरणें होती हैं, इनका आविष्कार किसने किया था? ये भी आपका सवाल पूछा गया दूसरी शिफ्ट में। विलहेल्म कोनार्ड रोंटजन ने किया था कब? अठारह सौ पिचानवे में। इंपॉर्टेंट सवाल था गाइस, कर लेंगे। तो दोस्तों मैं रीजनिंग मैथ के सवालों को, जनरल इंटेलिजेंस के सवाल को ट्रिक से करानूंगा, कराने वाला हूँ। एक सवाल आपका ये भी पूछा गया, इजराइल की राजधानी क्या है? तो गाइस इजराइल की राजधानी है जेरूसलम। जेरूसलम इस सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। देख लेते हैं अगला सवाल, एशियन ड्रामा पुस्तक के लेखक कौन है? तो गाइस इनका नाम है गुन्नार मिर्डल। गुन्नार मिर्डल इस सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल आपका ये भी पूछा गया दोस्तों, ये अंग्रेजी का सवाल था, बोल रहा है कि यहाँ पर क्या आएगा, यह आपका फिल इन द ब्लैंक्स है। तो दोस्तों अगर कभी भी आपके करियर की बात होती है, कंपटीशन की बात होती है, तो गाइज हमेशा आपका कभी भी ब्रेकआउट नहीं आता, ब्रेकडाउन नहीं आता, ब्रेकअप नहीं आता। तो दोस्तों ब्रेक थ्रू सेकंड ऑप्शन इस सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। तो दोस्तों इस तरीके से आप लोग ये सवाल करके आ सकते थे। सेकंड ऑप्शन इस सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। आगे बढ़ लेते हैं, अगला सवाल भी देख लेते हैं। एक सवाल गाइस आपका ये भी पूछा गया, ये बोल रहा है कि ग्रामेटिकल एरर आपको बतानी थी, ग्राम, ग्रामर में क्या गलती है। ये सेंटेंस दिया गया था, as far the eye could reach nothing could be seen except the ruined column of an old building. तो गाइस इसमें गलती बतानी थी, यहाँ पर आपकी कोई गलती नहीं है, मतलब इस ऑप्शन में कोई गलती नहीं है, इसमें कोई गलती नहीं, इसमें कोई गलती नहीं, गलती है सेकंड ऑप्शन में। ये आपका आना था एज फार एज आई, ऐसे आना चाहिए था, ठीक है गाइस, लेकिन ये दिया गया था गलत। सेकंड ऑप्शन इस सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। आप लोग इस तरीके से सवाल कर सकते थे। दोस्तों लाइक कर देंगे और सब्सक्राइब भी कर लेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट चैनल है। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल आपसे ये पूछा गया, बेनिवोलेंट का मतलब क्या होता है? तो गाइस इसका मतलब होता है फ्रेंडली।
डल नहीं होगा, मर्सीलेस नहीं होगा, इंजूरियस नहीं होगा। जो बच्चा थर्ड ऑप्शन मार के आ गया इनका करेक्ट आंसर हो गया। तो दोस्तों इस तरीके से आप लोग ये सवाल करके आ सकते थे। थर्ड ऑप्शन इस सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। आगे बढ़ लेते हैं, अगला सवाल भी देख लेते हैं। तो दोस्तों एक सवाल आपका ये एप्टी से पूछा गया, एप्टीट्यूड से। एक आयत की लंबाई में 10% की वृद्धि होती है, चौड़ाई में 10% की कमी होती है, इसके क्षेत्रफल में कितने प्रतिशत की वृद्धि या कमी होगी, यह आपको ज्ञात करना है। आयत का मतलब होता है रेक्टेंगल। तो गाइस ये आपकी लंबाई, ये आपकी चौड़ाई। पहले अगर आपकी लंबाई 10 थी, बढ़ के कितनी होगी 11। पहले आपकी चौड़ाई 10 थी, घट के कितनी होगी 9, क्योंकि यहाँ पर 10% की कमी हुई है, यहाँ 10% की बढ़ोतरी हुई है। तो गाइस कैसे करेंगे, अब इनका क्षेत्रफल निकालेंगे, इन दोनों की गुणा करेंगे तो 100 आ जाएगा, इन दोनों की गुणा करेंगे 99 आएगा। तो गाइस ये आपका नए वाला, ये आपका पुराने वाला। तो दोस्तों यहाँ पर आपकी कमी होगी, परसेंटेज निकालेंगे तो क्या आएगा, नए वाले में से पुराने वाला घटाएंगे, निन्यानवे माइनस सौ बटे में सौ कर देंगे पुराने वाला और गुणा कर देंगे सौ से परसेंटेज निकालने के लिए। सौ से सौ कट जाएगा, यह आएगा माइनस के वन परसेंट। तो दोस्तों माइनस यहाँ पर क्या, क्या बता रहा है कि एक परसेंट की आपकी कमी हो जाएगी किसमें, क्षेत्रफल में। वन परसेंट की आपकी कमी हो जाएगी, एक परसेंट इस सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। मतलब जो आपके आयत के क्षेत्रफल में कमी होगी वो होगी एक परसेंट की। तो दोस्तों इस तरीके से आप लोग ये सवाल करके आ सकते थे। आगे बढ़ लेते हैं, अगला सवाल भी देख लेते हैं। एक सवाल आपका ये भी पूछा गया, सौ से कम की सभी विषम संख्याओं का औसत क्या होगा। विषम संख्या वो होती है जो कभी भी, मतलब ओड संख्या होती है, जो कभी भी दो से भाग नहीं होती। तो ये होती है आपकी एक तीन पाँच, सौ से कम बोला है तो गाइस ये निन्यानवे तक जाएगी। इन्हीं का औसत आपको निकालना था। कैसे करेंगे, पहले संख्या को जोड़ेंगे और आखिरी संख्या को जोड़ेंगे और दो से भाग दे देंगे। तो ये आएगा गाइस आपका सौ बटे दो, यानी पचास इस सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। तो दोस्तों इस तरीके से आप लोग इस सवाल करके आ सकते थे। सेकंड ऑप्शन इस सवाल का करेक्ट आंसर चला जाएगा। आगे बढ़ लेते गाइस, अगला सवाल भी देख लेते हैं कैसे करना था, अगला सवाल भी कर लेते हैं। तो गाइस एक सवाल आपका ये भी पूछा गया, एक सेकंड, एक सवाल आपका ये भी पूछ ले गया, तीन व्यक्तियों की वर्तमान आयु का अनुपात दिया गया है। आठ साल पहले इनकी उम्र का जो जोड़ था वो था, योग था छप्पन था, वर्तमान आयु इनकी ज्ञात करनी है। तो कैसे करेंगे गाइस? वो ऐसे करेंगे, जो इनका जोड़ था आठ साल पहले, इसको हम क्या करेंगे, वर्तमान में बनाएंगे, यानी क्या करेंगे, छप्पन प्लस आठ साल जोड़ देंगे, क्योंकि आठ साल पहले का दिया हुआ है, और गुणा कर देंगे तीन से, क्योंकि कितने लोग हैं, तीन लोग हैं। तो गाइस ये आ जाएगा आपका टोटल अस्सी, और ये हमारा जोड़ आ गया किनकी, इनकी उम्र का योग आ गया, और हमें इनका जोड़ कितना है, टोटल जोड़ है आपका बीस। तो गाइस यहाँ पर बीस की वैल्यू क्या होगी, अस्सी, एक की वैल्यू क्या हो गई, एक की वैल्यू हो गई चार। तो दोस्तों क्या करेंगे, जो ये अनुपात दिया गया एक अनुपात चार अनुपात नौ, इसमें गुणा कर देंगे चार की। जब आप इसमें गुणा करोगे तो उनकी उम्र कितनी आएगी, सॉरी ये आपका है चार सात नौ, ये आपका है चार सात नौ, चार सात और नौ, इनमें गुणा कर देंगे आप चार की। तो गाइस ये आएगा चार चौक सोलह, एक की उम्र आएगी सोलह, एक की आएगी अट्ठाईस और एक की आएगी छत्तीस। तो दोस्तों यही सवाल का राइट आंसर चला जाएगा, जो इनकी तीनों की उम्र आ जाएगी सोलह वर्ष, अट्ठाईस वर्ष और छत्तीस वर्ष, इस सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। आप लोग इस तरीके से सवाल करके आ सकते थे। I hope दोस्तों वीडियो को लाइक कर दिया और आपने चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिया होगा। तो दोस्तों जो भी बच्चों ने मुझे यहाँ पर सवाल बताए, हंड्रेड परसेंट रियल सवाल मैंने आपको बता दिए हैं। अगर आप दो हज़ार इक्कीस में एक सरकारी नौकरी लेना चाहते हो, सभी सब्जेक्ट को ट्रिक से पढ़ना चाहते हो, मम्मी पापा का सपना पूरा करना चाहते हो, नीचे लाल कलर का बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, बेल आइकन को ऑन कर लेंगे, ताकि सभी ट्रिक वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको हमारे चैनल examatic study पर आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे। तो दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू सो मच। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।